Hello friends, welcome to you की तैयारी। आज के इस सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं भारतीय इतिहास के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न को, जो कि गांधी युग से संबंधित हैं कि गांधी युग जब महात्मा गांधी थे तो उस समय जो उनके कार्य थे, उनके द्वारा कौन-कौन से कार्य किए गए थे, तो उनसे ही रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो चलिए हम उन क्वेश्चंस को वन बाय वन सॉल्व करते हैं। ये क्वेश्चंस जो हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, तो ध्यान से आप ज़रूर देखिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं कि जो गांधी युग था वह 1917 से 1947 तक रहा, ठीक है। तो देखिए पहला क्वेश्चन जो है वो ये है कि महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा? तो इसमें ऑप्शन है वल्लभ भाई पटेल, सुभाष चंद्र बोस, सी राजगोपालाचार्य या जे एल नेहरू, यानी कि जवाहरलाल नेहरू इसका फुल फॉर्म होगा। तो महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था, ठीक है। तो कईयों को इसका आंसर पता होगा, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन बी, सुभाष चंद्र बोस ने कहा था महात्मा गांधी को सबसे पहले राष्ट्रपिता। नेक्स्ट क्वेश्चन है who lives if India dies, इसकी आ, किसकी उक्ति है ये, मतलब किसने आ, इसको लिखा है कि who lives if India dies. तो ऑप्शन है महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, सी राजगोपालाचार्य या राजेंद्र प्रसाद। तो ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसका राइट आंसर होगा जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन, भारत में जब क्रिप्स मिशन आया उस समय भारत का वायसराय कौन था? ठीक है, तो जब भारत में क्रिप्स मिशन आया था तो उस समय भारत का वायसराय जो था वो कौन था, ये क्वेश्चन है। तो ऑप्शन देखिए, Lord Willingdon, Lord Linlithgow, Lord Amherst या लॉर्ड वेलेस्ली। ठीक है, तो जब भारत में क्रिप्स मिशन आया था तो उस समय लॉर्ड लिनलिथगो जो थे वो वायसराय था भारत का। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन है, गांधी जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कितनी बार बने? तो महात्मा गांधी जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और जो पार्टी थी तो उसके अध्यक्ष कितने बार बने? तो ऑप्शन है एक बार, दो बार, तीन बार या चार बार। ठीक है, इसका राइट आंसर होगा एक बार। गांधी जी एक बार राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने। फिर है इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? ऑप्शन देखिए, खुदीराम बोस ने, सुभाष चंद्र बोस ने, महात्मा गांधी ने या भगत सिंह ने। तो इंकलाब जिंदाबाद का नारा दिया ऑप्शन डी भगत सिंह ने। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन भारत छोड़ो आंदोलन में शामिल नहीं था? ठीक है, यानी कि कौन सा वो व्यक्ति है जो मतलब जो कौन सा व्यक्ति था जो कि इस आंदोलन में शामिल नहीं था, जो भारत छोड़ो आंदोलन है। तो ऑप्शन देखिए, महात्मा गांधी, सरदार पटेल, जवाहरलाल नेहरू या बी आर अंबेडकर। तो देखिए जो बी आर अंबेडकर थे तो वो उस समय भारत छोड़ो आंदोलन में शामिल नहीं थे, बाकी महात्मा गांधी, सरदार पटेल और जवाहरलाल नेहरू उसमें शामिल थे।
फिर अगला क्वेश्चन है, भारत की आज़ादी के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो जब भारत आज़ाद हुआ था उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे, ये पूछा है, ठीक है। तो ऑप्शन देखिए, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, जी बी कृपलानी या सरदार पटेल। तो उस समय जब भारत आज़ाद हुआ था उस समय जो कांग्रेस जो पार्टी थी तो उसके अध्यक्ष थे जी बी कृपलानी, ठीक है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। फिर है, भारत एवं पाकिस्तान के बीच सीमांकन किसने किया था? ऑप्शन देखिए, Lord Mountbatten, Lord Cyril Radcliffe, Sir Stafford Stafford Cripps या लॉरेंस, ठीक है। तो भारत एवं पाकिस्तान, ध्यान रखना कि भारत और पाकिस्तान का पूछा है, तो इसके बीच सीमांकन किया था लॉर्ड सिरिल रेडक्लिफ ने, ठीक है, इसलिए उसको रेडक्लिफ रेखा भी उसको कहा जाता है। फिर है, इंडियन लिबरल फेडरेशन की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन है S N Banerjee, Mahatma Gandhi, C R Das या चंद्रशेखर आज़ाद। तो किसने इंडियन लिबरल फेडरेशन की स्थापना की थी? तो ये की थी एस एन बनर्जी ने, ठीक है। एस एन बनर्जी के द्वारा इंडियन लिबरल फेडरेशन की स्थापना की गई थी। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का नाम था। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो जब दक्षिण अफ्रीका गए थे महात्मा गांधी तो उस समय उन्होंने कौन सी पुस्तक वहाँ पर प्रकाशित की थी, कौन मतलब कौन सी पत्रिका प्रकाशित की थी, ठीक है, पत्रिका। तो देखिए, नवजीवन, इंडियन ओपिनियन, हरिजन या अफ्रीकन न्यूज़, ठीक है। तो इन्होंने उस समय दक्षिण अफ्रीका में निकाली थी वो इंडियन ओपिनियन थी। अब है सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 की पराकाष्ठा में गांधी जी ने किसके साथ समझौता किया, मतलब किसके साथ समझौता पर उन्होंने हस्ताक्षर किया था, ठीक है। सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 की बात हो रही है। तो देखिए, Lord Irwin, Lord Linlithgow, Lord Wavell या लॉर्ड कर्जन, ठीक है। तो उन्होंने जो महात्मा गांधी हैं उन्होंने सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 में जो लॉर्ड इरविन है उनके, उनके साथ समझौता किया था और उस पर हस्ताक्षर उन्होंने किया था। फिर है अगला, वर्ष 1932 में अखिल भारतीय हरिजन संघ के संस्थापक कौन थे? ठीक है, 1932 की बात हो रही है कि हरिजन संघ के संस्थापक कौन थे। तो ऑप्शन देखिए, Mahatma Gandhi, B R Ambedkar, Jagjivan Ram या विनोबा भावे। तो 1932 में जब अखिल भारतीय हरिजन संघ जब बनाया गया था तो उस समय उसके संस्थापक महात्मा गांधी थे।
अगला क्वेश्चन देखिए, भारत एवं पाकिस्तान का विभाजन किस योजना के तहत हुआ था उस समय? ठीक है, और इसका ऑप्शन है माउंटबेटन योजना, चेम्सफोर्ड योजना, क्रिप्स योजना या वेवेल योजना। तो भारत एवं पाकिस्तान का जब विभाजन हुआ था वो माउंटबेटन योजना के तहत हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसमें, महात्मा गांधी की हत्या कब हुई थी? तो ऑप्शन है 30 जनवरी 1947 को, 30 जनवरी 1946 को, 30 जनवरी 1948 को या 30 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। ठीक है, तो जो महात्मा गांधी की हत्या की गई थी तो वह 30 जनवरी 1948 में हुई थी। ठीक है, इसे ध्यान दीजिएगा। अब अगला क्वेश्चन है, वर्ष 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ पर हुआ था? ठीक है, कौन सा स्थान था जहाँ पर 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था? ऑप्शन है अमृतसर, नागपुर, चंडीगढ़, कलकत्ता। तो इसका राइट आंसर होगा अमृतसर, जहाँ पर जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। फिर है, नमक सत्याग्रह किस ईस्वी में प्रारंभ हुआ? ठीक है, शुरू कब हुआ था नमक सत्याग्रह? ऑप्शन है 1930 में, 1932 में, 1928 में या 1931 में। तो नमक सत्याग्रह 1930 में प्रारंभ हुआ था। अगला क्वेश्चन, गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 किससे संबंधित है? ठीक है, तो जो गांधी इरविन समझौता है वह किससे संबंधित है, जो 5 मार्च 1931 को जो समझौता हुआ था? तो ये देखिए, भारत छोड़ो आंदोलन से, सविनय अवज्ञा आंदोलन से, असहयोग खिलाफत आंदोलन से या रोलेट आंदोलन से। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? जो गांधी इरविन समझौता था वह सविनय अवज्ञा आंदोलन से संबंध रखता है। ठीक है, फिर अगला क्वेश्चन, स्वतंत्र भारत के प्रथम महाराज्यपाल यानी कि गवर्नर जनरल, ठीक है, कौन थे? ऑप्शन है Lord Attlee, Lord Mountbatten, C Rajagopalachari या राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, तो जब जब भारत स्वतंत्र हुआ था तो उस समय जो भारत के गवर्नर जनरल थे वो कौन थे? स्वतंत्र भारत भारत के प्रथम महा जो महाराज्यपाल या गवर्नर जनरल जिसको कहा जा रहा है, ठीक है, तो वो उस समय थे लॉर्ड माउंटबेटन। ठीक है, अब नेक्स्ट है, गांधी जी किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए थे? ठीक है, वो कौन सा गोलमेज सम्मेलन था जिसमें गांधी जी ने भाग लिया था लंदन में? तो ऑप्शन है प्रथम गोलमेज सम्मेलन, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, तृतीय गोलमेज सम्मेलन या इनमें से कोई नहीं। ठीक है, इसका कौन सा राइट आंसर होगा कि कौन से गोलमेज सम्मेलन में गए थे जो गांधी जी लंदन? तो ये गए थे द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। फिर है, असहयोग आंदोलन शुरू करने के समय भारत के वायसराय कौन थे? जब असहयोग आंदोलन शुरू किया गया था तो उस समय भारत में वायसराय कौन थे? तो ऑप्शन है Lord Hastings, Lord Canning, Lord Dalhousie या लॉर्ड चेम्सफोर्ड। ठीक है, जब असहयोग आंदोलन शुरू हुआ था तो उस समय जो वायसराय थे वो लॉर्ड चेम्सफोर्ड थे।
फिर है भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान चर्चित पुस्तक इंडिया फॉर इंडियंस के लेखक थे, ठीक है। तो ऑप्शन है इसमें जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल, चितरंजन दास या मोतीलाल नेहरू। तो भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान एक पुस्तक निकाली गई थी, इसका नाम था इंडिया फॉर इंडियंस। क्या नाम था? इंडिया फॉर इंडियंस, ठीक है। तो ये निकाली थी चितरंजन दास, इन्होंने, ये इनके लेखक थे, ठीक है, इस पुस्तक के। फिर अगला क्वेश्चन है, साइमन कमीशन का भारत आगमन किस वर्ष हुआ था? तो साइमन कमीशन कब आया था भारत, ये पूछा गया है। ऑप्शन है 1930 में, 1928 में, 1925 में या 1919 में। इसका राइट आंसर होगा 1928 में, ऑप्शन बी, ठीक है। साइमन कमीशन भारत कब आया था? 1928 में। अगला क्वेश्चन है इसमें, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का अस्तित्व किस वर्ष में आया? तो ऑप्शन है इसमें 1912 में, 1915 में, 1918 में या 1921 में, ठीक है। तो जो भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी जब बनी थी तो वो कौन से वर्ष में बनी थी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी 1921 में, ठीक है। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी 1921 में बनी थी। फिर है महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? ऑप्शन देखिए, मदन मोहन मालवीय, बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय या गोपाल कृष्ण गोखले। तो देखिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी गोपाल कृष्ण गोखले महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे। फिर है इसमें सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा की रचनाकार हैं, कई बार ये क्वेश्चन पूछा भी जाता है। ऑप्शन देखिए रविन्द्रनाथ टैगोर, इकबाल, रहमत अली या भगत सिंह। तो सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा जो गीत है उसकी रचनाकार हैं ऑप्शन बी इकबाल, ठीक है। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन, दीनबंधु के नाम से कौन विख्यात है? ठीक है, किसको कहा जाता है दीनबंधु? ऑप्शन देखिए जी एस खरपड़े, आचार्य नरेंद्र देव, चितरंजन दास या सी एफ एंड्रूज, ठीक है। तो जी दीनबंधु कहा जाता है सी एफ एंड्रूज को, ठीक है। दीनबंधु के नाम से विख्यात है जो सी एफ एंड्रूज। फिर अगला question, my experiment with truth के रचनाकार हैं। ऑप्शन है महात्मा गांधी, मौलाना आज़ाद, जवाहरलाल नेहरू या Jai Prakash Narayan. My experiment with truth, ठीक है। तो ये प्रसिद्ध जो बुक है ये किसकी है? ये किताब लिखी है महात्मा गांधी ने, ठीक है। ये रचनाकार है माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ के। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब, दांडी यात्रा में गांधी जी ने कितनी दूरी तय करके नमक कानून का विरोध किया था? ठीक है, तो उन्होंने नमक सत्याग्रह जो निकाला था तो उसका विरोध जब उन्होंने किया था वो कितनी दूरी वो पैदल चले थे, ठीक है।
तो उन्होंने इस यात्रा को कितनी दूरी तय करके इसका विरोध किया था इस कानून का, ठीक है। तो ऑप्शन देखिए 248 किलोमीटर, 385 किलोमीटर, दो सौ चौरासी किलोमीटर या 348 किलोमीटर। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी 385 किलोमीटर। अगला क्वेश्चन है, गांधी जी ने किस कानून को काला कानून कहा था? तो ऑप्शन है इसमें रोलेट एक्ट, मांटेग्यू घोषणा, हंटर आयोग या कम्युनल अवार्ड। तो गांधी जी ने काला कानून कहा था रोलेट एक्ट को। फिर है, स्वराज पार्टी की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ऑप्शन है 1919 में, 1920 में, 1922 में या 1923 में। तो स्वराज पार्टी की स्थापना कौन से वर्ष में हुई थी ये पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? 1923 में। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। फिर है, कांग्रेस का प्रथम विभाजन 1907 के सूरत अधिवेशन में हुआ था, इसमें दूसरा विभाजन कब हुआ? ठीक है, तो जो कांग्रेस का पहला विभाजन हुआ वो 1907 में सूरत जो जगह है वहाँ पर हुआ, ठीक है। पूछा है कि इसमें जो दूसरा विभाजन हुआ था कांग्रेस का वो कब हुआ था, ठीक है। ऑप्शन देखिए कोलकाता में या 1917 में, मुंबई 1918 में, दिल्ली 1918 में या नागपुर 1920 में। इसका राइट आंसर होगा जो कांग्रेस का दूसरा विभाजन हुआ था वो हुआ था मुंबई 1918 में, ठीक है। पहला 1907 में, फिर दूसरा मुंबई में हुआ था 1918 में। अगला क्वेश्चन देखिए इसमें भारत छोड़ो प्रस्ताव का आलेख बनाया था, तो किसने बनाया था भारत छोड़ो जो प्रस्ताव था? तो ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, अबुल कलाम आज़ाद ने या सरोजिनी नायडू ने, ठीक है। तो भारत छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो जो प्रस्ताव था वो उसका आलेख जो था वो बनाया था महात्मा गांधी ने, ठीक है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। फिर है नेक्स्ट, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत किस वर्ष लौटे थे? तो जब महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका गए थे तो वहाँ से भारत किस वर्ष वो वापस वहाँ से आए थे? ऑप्शन है इसमें 1915 में, 1917 में, 1916 में या 1918 में। तो महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से अब जब वापस आए थे तो वो 1915 में, ठीक है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। फिर है, गांधी जी की मृत्यु पर किसने कहा हमारे जीवन से प्रकाश चला गया? ठीक है, जब गांधी जी की मृत्यु हुई तो किसने कहा था, ये किसके द्वारा कहा गया था कि हमारे जीवन से प्रकाश चला गया? ऑप्शन है इसमें लॉर्ड माउंटबेटन, राजेंद्र प्रसाद, एस राधाकृष्णन या जवाहरलाल नेहरू। तो वो ये कहा था ऑप्शन डी जवाहरलाल नेहरू ने, ठीक है।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश सरकार ने महात्मा गांधी को जो उपाधि दी थी और जिसे उन्होंने असहयोग आंदोलन में वापस कर दिया था, ठीक है। तो जो ब्रिटिश सरकार के द्वारा एक उपाधि महात्मा गांधी को दी गई थी, लेकिन उन्होंने असहयोग आंदोलन यानी कि महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन के दौरान उसको वापस सौंप दिया था ब्रिटिश सरकार को, तो वो कौन सी उपाधि थी? ऑप्शन है इसमें हिंद केसर, केसर ए हिंद, राय बहादुर, द राइट ऑनरेबल, ठीक है। तो ये इसमें कौन सी उपाधि मिली थी महात्मा गांधी को? तो ये दी गई थी केसर ए हिंद की उपाधि, जो ब्रिटिश सरकार ने महात्मा गांधी को दी थी और असहयोग आंदोलन के दौरान इसको वापस कर दिया था महात्मा गांधी ने ब्रिटिश सरकार को, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि गांधी युग से रिलेटेड थे। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा चैनल को। वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए जो बेल आइकन है उसे जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसी नई से नई वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।